नमस्कार मैं हूँ वज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी बी कभीर सिंग की आलोचना करने वालो को शाहिद कपूर ने दिया करारा जवाब ऐसा जवाब जिसे सुन कर आप हैरान रह जाएंगे जहां बॉलेवोड अक्टर शाहिद कपूर की सुपर डुपर हिट फिल्म कभीर सिंग पहले ही दिन से ही सिनेमा घरों में धमाकेदार आंकले दर्ज कराती जा रही है फिल्म की कमाई कालम ये है कि एक महीने बाद भी इसके आंकडे लोगों को चौकाते नज़रा रही है फिल्म को सिनेमा घरों में जो सफलता मिली है उसमें इसकी आलोचनाओं का भी बड़ा हाथ है असल में फिल्म कभीर सिंग को पहले दिन से ही इसकी कहानी के लिए आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है कई सारे लोग हैं जो कभीर सिंग की कहानी की खामियों पर अपने विचार रखे और कहा कि ये फिल्म महिलाओं के साथ नियायन नहीं करती है कभीर सिंग की लगातार हो रही आलोचना उपर आखिरकार अब शाहिद कपूर ने मीडिया से बात की और बताया कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि किसी किर्दार में ऐसी खामिया दिखाई गई हो बॉलिवुड में ऐसी कई सारी फिल्म में रिलीज हुई है जिनके किर्दारों में ऐसी खामियार रही है शाहिद कपूर ने अपने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा है बॉलिवुड में ऐसी कई सारी फिल्म में रिलीज हुई है जिन में ऐसे किर्दार रही है लोगों ने उन किरदारों पर कुछ नहीं कहा अब फिल्म संजु का ही एक सीन ले लीजे जिसमें एक पती अपनी पत्नी के सामने बैट कर ये कहता है कि वो तीन सो लड़ियों के साथ सो चुका है इस सीन पर किसी ने भी सवाल नहीं उठाया शाहिद कपूर ने कबीर सिंग के आलोचकों से नाराजगी जताते हुए कहा जब दरशक ऐसे किरदारों को हॉलिवूड फिल्मों में देखते हैं तो उनकी तारीफों का पुल बांद देते हैं इन करदारों को निभाने वाले कलाकार को बहादुर बताया जाता है लेकिन बॉलिवूड में अगर कोई आक्टर ऐसा करदार निभाता है तो उसकी आलोच ना की जाती है ये बहुत गलत बात है फिल्म कबीर सिंग में शाहिद कपूर के साथ कियारा आडवानी भी है जिन्होंने प्रीती का करदार निभाया है दोनों आक्टर को इनकी आक्टिंग के लिए काफी तारीफे मिल रही है आपको बता दे कबीर सिंग के लिए शाहिद कपूर ने काफी मिहनत की थी शाहिद क पूर ने कबीर सिंग के लिए अपने लुक्स में काफी एक्सपेरिमेंट किया और अपने किरदार में घुसने के लिए उन्होंने एड़ी चोटी का दम लगा दिया कियारा के साथ उनकी केमिस्ट्री बहुत ही शानदार नजर आई इतना ही नहीं शाहित कपूर और कियारा आ